So hello and welcome, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत। My name is Vijay. दोस्तों, आप Epaathshaala की लेक्चर सीरीज़ में आज देखने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ के ज्योग्राफी का सिलेबस, बिकॉज हर साल सिलेबस अपडेट होता है। 2023 और 24 के हिसाब से कौन से चैप्टर डिलीट हुए हैं, कौन से चैप्टर के अंदर नए टॉपिक ऐड हुए हैं, किन चैप्टर से मैप बेस्ड ज़्यादा क्वेश्चन आने वाले हैं और किन चैप्टर में आप चीज़ें सीखने वाले हैं क्या-क्या। इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के हिस्ट्री, पॉलिटिकल ज्योग्राफी और आर्ट से रिलेटेड सारे सब्जेक्ट Epaathshaala पे कराए जाते हैं। आज हम क्लास ट्वेल्थ का देखने जा रहे हैं कि किस तरीके से अभी revise syllabus and CBSE board ने अपलोड किया है और आपकी आने वाली तैयारी किस तरीके से होने वाली है। क्लास ट्वेल्थ की अगर बात करें तो उसमें टोटल तीन बुक होगी। फंडामेंटल पहली, इंडियन पीपल एंड इकोनॉमिक दूसरी book, practical work in geography part two, practical work in geography part one वो आपको क्लास इलेवेंथ में देखने को मिली होगी, लेकिन पार्ट टू जो है आपको क्लास ट्वेल्थ में देखने को मिलेगी। हालांकि ये बुक कंपलसरी नहीं है, बहुत सारे लोग पढ़ते नहीं हैं, लेकिन आप सभी लोगों को हम Epaathshaala चैनल पे हिंदी और इंग्लिश अलग-अलग तरीके से आपको बताने की कोशिश करेंगे। जो बच्चा हिंदी मीडियम में है वो हिंदी मीडियम में देखेगा, जो इंग्लिश मीडियम में है वो इंग्लिश मीडियम में देखेगा। लेकिन हम देखते हैं कि कौन से चैप्टर पहली बुक के अंदर ऐड हुए हैं। अगर आप मतलब ऐड हुए हैं या डिलीट हुए हैं, अगर आप देखें तो कई सालों से ऐसा होता आ रहा है कि first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh और एट्थ पहली बुक के अंदर नौ चैप्टर है। क्लास ट्वेल्थ के बच्चे जिन्होंने ज्योग्राफी का नया अभी सिलेबस ख़रीदा होगा, नई बुक अगर ख़रीदी होगी, तो आप देखेंगे कि उसमें आठ ही चैप्टर देखने को मिलेंगे, लेकिन लास्ट के पास से वो टोटल नौ चैप्टर थे। तो कुछ चैप्टर मैं कह सकता हूँ कि एक चैप्टर इसमें से डिलीट हुआ है। उसके बाद हम जो इंडियन पीपल इकोनॉमिक की बात करें उसके अंदर टोटल नौ के नौ चैप्टर हैं। लास्ट ईयर 2023 और 2022 और 23 के अंदर इनमें से कुछ चैप्टर डिलीट करे गए थे, लेकिन इस बार इसमें पूरे के पूरे चैप्टर्स को रखा गया है। आई थिंक इसमें भी दस ही चैप्टर थे और नौ चैप्टर प्लानिंग कमीशन, प्लानिंग से रिलेटेड वाला एक चैप्टर था इसके अंदर, वो सिक्स चैप्टर यहाँ पे आ गया है। नंबरों का सीरीज़ आप देख सकते हैं, मे बी शायद से थोड़ा उन्नीस बीस हो गया हो, लेकिन ऑफकोर्स जैसे जैसे वीडियोस आएंगी, जैसे जैसे लेक्चर्स अपलोड होते होते चले जाएंगे, आपको ये सारे के सारे चैप्टर्स के आपको हिंदी और इंग्लिश में कंटेंट मिलेगा ताकि आप काफ़ी आसानी से समझ सकें। चलिए देखते हैं, अब टोटल नौ चैप्टर इसमें हो गए और टोटल आठ चैप्टर इसमें हो गए, लगभग सत्रह चैप्टर जो है आपको देखने को मिलते हैं। उसके बाद अगर हम जोग्राफिकल की प्रैक्टिकल की बात करें और प्रैक्टिकल वाली जिसमें हमें काफ़ी कुछ सोर्स बेस्ड चीज़ें देखने को मिलती है, तो उसके अंदर लगभग चार चैप्टर ही दे रखे हैं और आपको देख रखे कि किस किस मार्क्स के हिसाब से अगर थर्टी मार्क्स की अगर प्रैक्टिकल वाली चीज़ें हो रही हैं तो हमें थर्टी मार्क्स किन किन चैप्टरों से देखने को मिलेगा। तो ये थोड़ा सा हाल फिलहाल जानना ज़रूरी है। अब देखते हैं कि किस चैप्टर के अंदर क्या-क्या हमें देखने को मिलेगा। ह्यूमन ज्योग्राफी, ह्यूमन ज्योग्राफी में हम पूरी तरीके से जानेंगे कि ह्यूमन और कहीं ना कहीं ह्यूमन ज्योग्राफी के अंदर मानव ने प्रकृति को कैसे कंट्रोल करा, प्रकृति ने पहले मानव को कैसे कंट्रोल कर रखा था, डिफरेंट डिफरेंट लोगों के साइंटिस्ट जो हैं उनकी क्या राय है, ये सारा हम इस चैप्टर में देखेंगे। सेकंड चैप्टर में हम जानेंगे कि पूरे संसार में जनसंख्या कैसी है, उसका घनत्व कैसा है, कहाँ पे जनसंख्या कम है, कहाँ पे ज़्यादा है, ये इस चैप्टर में हमें देखने को मिलेगा। और तीसरा चैप्टर जो है ह्यूमन डेवलपमेंट, डॉक्टर महबूब उल हक और प्रोफेसर अमर्त्य सेन जैसे बड़े-बड़े प्रोफेसर्स ने इसमें अपना योगदान दिया है। इन्होंने किस तरीके से क्या रोल निभाया है, ह्यूमन डेवलपमेंट के बारे में हमें क्या सोचना चाहिए, डेवलपमेंट सही मायने में क्या होता है, हम ये देखेंगे। फोर्थ चैप्टर के अंदर प्राइमरी एक्टिविटी से रिलेटेड सारा कुछ होगा, यानी कि प्राथमिक क्रिया, और उसके बाद फिफ्थ चैप्टर के अंदर सेकेंडरी एक्टिविटी यानी कि द्वितीयक क्रियाएं, उससे संबंधित सारी चीज़ें। और उसके बाद सिक्स चैप्टर के अंदर हमें थर्शरी लेवल पे भी चीज़ें मिलेगी और सिक्स्थ ही चैप्टर के अंदर हमें क्वार्टनरी यानी कि फोर्थ लेवल पे जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो देखने को मिलेगी। एक सबसे इंपॉर्टेंट बात, क्लास ट्वेल्थ में ही फिफ्थ लेवल की जो एक्टिविटी होती है जिसे हम क्विनरी एक्टिविटी बोलते हैं, वो लास्ट के पेजेस पे थोड़ा बहुत समझाने की कोशिश करी गई है, तो हाल फिलहाल उसे भी स्टडी कर लेंगे साथ साथ में। Seven chapter transport and communication, world के लेवल पर कहाँ पे रेलवेज़ अच्छे हैं, कहाँ पे ट्रांसपोर्ट अच्छा है, संसाधन के ब्याह पे कम्युनिकेशन किस तरीके से डेवलप हुआ है, उसमें कितना खर्चा कौन सी कंट्री लगा रही है, कितना फ़ायदा हमें उससे हो सकता है, कम्युनिकेशन कितने प्रकार के होते हैं, वो इस चैप्टर में देखने को मिलेगा। इंटरनेशनल ट्रेड, इंटरनेशनल ट्रेड में सबसे ज़्यादा कहाँ कहाँ पे ट्रेड हो रहा है हमें ये जानने को मिलेगा इस चैप्टर के अंदर। और उसके बाद इंडियन पीपल एंड इकोनॉमी के बारे में हम भारत से संबंधित पढ़ेंगे। वो वर्ल्ड के लेवल पे था, ये इंडिया के लेवल पे होगा। इंडिया में कहाँ कहाँ पे जनसंख्या कैसी है, कहाँ कहाँ पे डेंसिटी कैसी है, कहाँ पे सबसे कम है, कहाँ पे सबसे ज़्यादा है, ये इंडिया के लेवल पे पहले चैप्टर में डिस्कस होगा। सेकंड चैप्टर में ह्यूमन सेटलमेंट, भारत में किस किस प्रकार का सेटलमेंट हमें देखने को मिलता है, हैमलेटेड सेटलमेंट, डिस्पर्ड सेटलमेंट, और ऑफ कोर्स इसे पाली बस्तियाँ भी बोलते हैं। काफ़ी कुछ आप समझोगे इसमें, कॉम्पैक्ट सेटलमेंट और स्कैटर्ड सेटलमेंट, मतलब कैसे बसी हुई बस्तियाँ होती है, क्यों होती है, क्या कारण है, वो इसमें देखा जाएगा। Land resource and agriculture, Bharat में क्योंकि रिसोर्स सबसे बड़ी चीज़ है तो ज़मीन जो है वो कितनी ज़्यादा ज़रूरी है, उस रिसोर्स का इस्तेमाल हम लोग किस तरीके से करते हैं, ये भी हम देखने की इसमें कोशिश करेंगे थर्ड चैप्टर में। हालांकि पहले ये फिफ्थ चैप्टर हुआ करता था, लास्ट से लास्ट ईयर ये फिफ्थ चैप्टर था, इस बार इसको थर्ड चैप्टर की कैटेगरी में डाल दिया गया है। फोर्थ चैप्टर वाटर रिसोर्स, पानी से संबंधित सारी चीज़ें। मिनरल एंड एनर्जी रिसोर्स, मतलब धरती के अंदर जो हमें मिनरल्स पाए जाते हैं, आपने इलेवेंथ क्लास के अंदर पढ़ा भी होगा और नहीं भी पढ़ा तो 2023 और 24 में आप दोबारा पढ़ेंगे इलेवेंथ क्लास में, कि किस तरीके से मिनरल्स को एक्सट्रैक्ट करा जाता है, कितना फ़ायदा होता है, कितना लॉस होता है, वो सारी चीज़ें हम जानेंगे। लेकिन इसमें हम जानेंगे कि मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्स से भारत को किस प्रकार से फ़ायदा हो रहा है। प्लानिंग एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ये थोड़ा सा इसमें नया टॉपिक ऐड हुआ है, जिसमें स्पेशली गांधी कैनाल नहर के बारे में, इस चीज़ के बारे में बात करी जाएगी और ये कहीं ना कहीं आपके आने वाले यूपीएससी के एग्ज़ाम के लिए भी ज़रूरी हो सकता है, क्योंकि यूपीएससी के अंदर भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। तो वो बच्चे फिर सिक्स चैप्टर पढ़ रहे होते हैं class 12th का, तो आप अभी से पढ़ ले तो ज़्यादा अच्छा है। Transport and communication, of course ये वाला हमने इंटरनेशनल लेवल पे भी पढ़ना है और इंडिया के लेवल पे भी पढ़ना है, ये याद रखना। उसके बाद लास्ट है, सॉरी सेकंड लास्ट है इंटरनेशनल ट्रेड, नेशनल लेवल पे, इंडियन लेवल पे दोनों। ज्योग्राफिकल प्रोस्पेक्टिव फॉर सेलेक्टिव इश्यूज़, देखो किस तरीके से आने वाले समय पे बाढ़ आती जा रही है, डिज़ास्टर मैनेजमेंट के ऊपर ये चैप्टर पूरा बताता है, बताता है कि किस तरीके से समाज में अगर डिज़ास्टर चीज़ें हो रही हैं, पॉपुलेशन बढ़ रही है, प्रदूषण बढ़ रहा है, तो ऐसे इश्यूज़ को लेके नागरिक को किस तरीके से स्टेप लेने की ज़रूरत है, उसके ऊपर इस टॉपिक के ऊपर बात कर, मतलब इस चैप्टर में बात करी जाएगी। टोटल 18 चैप्टर हमारे इस तरीके से कवर हो जाते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे जो प्रैक्टिकल, अ, वर्क वाली बुक थी उसमें इसके बारे में डिस्क्राइब करा गया। हालांकि ये इतनी ज़रूरी भी नहीं है, आप इसे ना भी पढ़े तो कोई दिक्कत नहीं है। एनसीईआरटी ने इस बार बहुत अच्छा करा कि उन्होंने ये बता दिया कि मैप वाले जो क्वेश्चन है वो किस चैप्टर से आने के चांस ज़्यादा है। जैसे प्राइमरी एक्टिविटी से कौन-कौन से फिगर की मैप आएगी, इन लोगों ने पहले से ही लिख के रख दिया, क्योंकि मैप का क्वेश्चन तो आपका आता ही आता है, तो ऑफकोर्स प्राइमरी सेक्टर से आएगा, बस सेकेंडरी और थर्शरी से नहीं आएगा और ना ही क्वाटरनरी से। लास्ट ईयर सेकेंडरी और थर्शरी से भी आया था, इस बार नहीं आएगा, बहुत अच्छी बात है। ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन एंड ट्रेड, ये सारी चीज़ें फिल करनी बताऊंगा मैं आप लोगों को, कहाँ कहाँ पे मेजर एयरपोर्ट्स है, कहाँ कहाँ पे मेजर सी पोर्ट्स है, ये सारी चीज़ें कवर होगी। उसके बाद है जो दूसरी बुक इंडिया वाली है, उसके पहले चैप्टर में से एमसीक्यू है, एमसीक्यू कह रहा हूँ मैं, पहले चैप्टर से आपके मैप के क्वेश्चन है, थर्ड चैप्टर से मैप के क्वेश्चन है, फिफ्थ चैप्टर से मैप के क्वेश्चन है और एट्थ चैप्टर से मैप के क्वेश्चन है। बस यही है, बाकी तो आप लोगों ने पूरा का पूरा समझ ही लिया है। ये टोटल आपका सिलेबस है। अब चाहे तो आप इसको एक महीने के अंदर ख़त्म करें, चाहे तो आप इसे पूरा टाइम लेके अच्छी तरीके से पढ़ के ख़त्म करें। Epaathshaala का चैनल आपको हिंदी मीडियम में और इंग्लिश मीडियम में दोनों में बताने की कोशिश करेगा और ऑफ कोर्स आपको पूरा चैप्टर पता चल चुका है क्या-क्या कंटेंट इस बार आप 23 और 2024 में जो फाइनल एग्ज़ाम होगा उसमें आप पढ़ने वाले हैं। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही है, मिलेंगे जल्द ही लेक्चर सीरीज़ में। This is it in this video, thanks for watching.